सभलता सिर्फ एक सब्द है पर इसको पाने के लिए जो संघर्ष करना पड़ता है उसे बहुत कम लोग देख और समझ पाते हैं एक स्टूडेंट अपना सुख चैन भुख प्यास निंद राराम छोड़के अपनी हर खुसी को त्याग करके अपने माबाप के सपने को पूरा करने में लग जाता है लोग तो बस रिजल्ट देखते हैं पर रिजल्ट को एक्चीब करने में जो उसने खोया है उसे लोग नहीं देख पाते अच्छे रिजल्ट लाने के लिए बातों से नहीं रातों से लड़ना पड़ता है अपने आस पास की लोगों के तानों को सेहना पड़ता है लोग कहते हैं इतने दिनों से तयारी कर रहा है लेकिन इसका हो क्यों नी रहा है इसका मतलब ये पढ़ता नहीं होगा मैं उन सब को एक ही बात कहना चाहता हूँ फेक पत्थर जितना फेकना है मेरे पे एक दिन उसी पत्थर को जोड़के इमारत ना बना दिया तो कहना मैं उन सब को अपनी सफलता से जबाब दूँगा वो वक्त भी आएगा उसके लिए मुझे अगर दिन रात पढ़ना पड़े तो मैं दिन रात एक कर दूँगा और अपने लक्ष को हासिल करूँगा जरूर करूँगा